Hello friends, रणथम्भौर classes के अंदर आपका स्वागत है। कैसे रही आप सबकी होली? I hope आपकी होली बहुत अच्छी रही होगी। ठीक है, तो होली की दो दिन की छुट्टियों के बाद में आज से अपन फिर हाजिर अपने जो है इसी प्लेटफॉर्म पर, जो आपका एक अच्छे से सब्जेक्ट चल रहा था सर्वे, उसके दो दिन की छुट्टियों के बाद में अपन वापस उसको जो है स्टार्ट करेंगे। और अपना सब्जेक्ट क्या चल रहा था? सब्जेक्ट चल रहा था अपना सर्वे। ठीक है, बात कर रहे थे अपन सर्वे की, Surveying. ठीक है, और Surveying के अंदर अपन ने क्या क्या पढ़ लिया था सर्वे के अंदर, जो है फटाफट से मैं जो आपको रिवाइज करवा देता हूँ कि सर्वे के अंदर मैंने क्या क्या आपको जो करवा दिया था। तो सर्वे के अंदर सबसे पहले अगर मैं बात करूँ, ठीक है, सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ कि सर्वे के अंदर अपन ने क्या क्या कर लिया था। सर्वे में अपन लास्ट क्लास तक जो है अपना डिक्लिनेशन की बात अपन कर चुके थे कि डिक्लिनेशन होता है तो यानी कि ईस्ट वार्ड और आपका जो है साउथ वार्ड, सॉरी ईस्ट वार्ड और वेस्ट वार्ड अगर आपका डिक्लिनेशन होता है तो उसके अंदर अपन कैसे करेक्शन लगाते हैं, कैसे उसके ट्रू बेयरिंग अपन मेजर करते हैं। ठीक है, ये अपन लास्ट क्लास तक कंप्लीट कर चुके थे। तो आज ही क्लास के अंदर अगर मैं बात करूंगा तो आज की क्लास में सर्वे जो अपना सब्जेक्ट है इसके अंदर जो अपन बात करेंगे local attraction की। किसकी? Local attraction, local attraction की। ठीक है, अट्रैक्शन। तो local attraction होता क्या है, सबसे पहले आपको ये समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है कि local attraction क्या होता है, क्योंकि अपन अभी क्या पढ़ रहे हैं, अभी पढ़ रहे हैं अपन कंपास सर्वे। क्या पढ़ रहे हैं अभी अपन? अभी पढ़ रहे हैं अपन कंपास सर्वे। ठीक है, तो कंपास सर्वे के अंदर आपको पता है कि जो कंपास अपन यूज करते हैं तो उसके अंदर आपका क्या होता है कि मैग्नेटिक नीडल होती है। ठीक है, ये आपको सबको पता है कि अपनी क्या होता है, एक मैग्नेटिक नीडल होती है। तो मैग्नेटिक नीडल जो होती है उसको क्या होता है कि कोई भी आपका उसके आसपास कोई ऐसा मैग्नेटिक इन्फ्लुएंस अगर प्रेजेंट है, कोई भी आपका ऐसा मेटल का जो आपका पोल हो सकता है, ठीक है, या कोई आपकी जेब पॉकेट के अंदर कोई ऐसी चीज़ हो मेटल की, तो वो क्या कर सकती है, उस नीडल को अफेक्ट कर सकती है। यानी कि जो आपका एक्चुअल में जो वो मैग्नेटिक बियरिंग दिखा रहा होगा उसको नहीं दिखाएगा। ठीक है, जो आपके मैग्नेटिक बियरिंग होती है जिस पे आपके जो जैसे कि फ्री फ्रॉम अगर मैं छोड़ यानी कि फ्री छोड़ रहा हूँ इसको, ठीक है, किसको जो आपकी नीडल होती है या आपका जो मैग्नेट होता है उसको फ्री छोड़ते हैं तो अपना जो वो यानी magnetic south and magnetic north pole अपन को शो करता है। लेकिन अगर उसके आजू बाजू में यानी कि उसके जो है सराउंडिंग अगर कोई ऐसा मटेरियल प्रेजेंट है जिसकी वजह से क्या होता है कि वो आपकी अफेक्ट होती है, तो उसी अफेक्टेड यानी कि वो जो अफेक्टेड वैल्यू होती है उसी को अपन क्या बोलते हैं, local attraction बोलते हैं। उसी को क्या बोलते हैं, local attraction बोलते हैं। ठीक है, तो ये चीज आपको ध्यान रखिए local attraction क्या होता है। तो कि local attraction, इसको आप लिख सकते हैं डेफिनेशन के अंदर कि local attraction, local attraction attraction is a term, is a term used, used term used to denote, to denote influence, influence to denote influence या एनी एनी इन्फ्लुएंस, यहाँ पे लिख लेना आप any influence, any influence such as the above, यानी कि अगर मैं बात करता हूँ कि which is prevent, which is which is prevent, which is prevent the needle, prevents the needle, needle, prevents the needle from pointing, from pointing, from pointing, कौन सी आपको जो पॉइंट कर रही है टू एनी मैग्नेटिक, जो आपकी मैग्नेटिक जो साउथ या मैग्नेटिक जो नॉर्थ दिखाता है, तो pointing to the magnetic north, pointing to the magnetic north, magnetic north और मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ, मैग्नेटिक नॉर्थ और magnetic south, magnetic south, magnetic south in the locality, in the locality, ठीक है। जो भी जिस जगह पे, यानी कि जहां पर भी आप कंपास सर्वे कर रहे हो तो उस जगह पे मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ को जब दिखाता है तो वो क्या करता है अपन को, यानी कि एक टर्म है जो अपने क्या करते हैं, कोई भी आपका एनी इन्फ्लुएंस हो सकता है जो उसको निडल को अफेक्ट करे, ठीक है, और उसी को अपन क्या बोलते हैं, उसी को बोलते हैं अपन local attraction. ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अब ये क्या होता है कि जब local attraction आता है तो इसका इफेक्ट क्या होता है, सबसे पहले अपन को ये पता करना है कि ये इसका इफेक्ट क्या रहता है। यानी कि जब भी अपन कोई सर्वे कर रहे हैं, कंपास सर्वे अगर अपन कर रहे होते हैं तो उस टाइम पे अगर आपका local attraction की वजह से अगर आपकी निडल जो है, अगर निडल जो है अगर आपकी डिफ्लेक्ट हो जाती है तो उसका इफेक्ट क्या रहता है। तो उसका इफेक्ट ये होता है कि अपन एग्जैक्ट जो आपका मैग्नेटिक नॉर्थ है और मैग्नेटिक साउथ है उसको अपन जो है डिफाइन नहीं कर पाते हैं। यानी कि अगर मैं बात करूंगा कि अगर मैं ए पॉइंट से बी पॉइंट पे, बी पॉइंट से सी पॉइंट पे, सी पॉइंट से डी पॉइंट पे एक ट्रेवर्स बना रहा हूं, ठीक है, तो वो ट्रेवर्स क्या होगा आपका, क्योंकि आपको पता है कि ट्रेवर्स एक जगह जहां से स्टार्ट हुआ वहां पे आपका जो क्लोज होना चाहिए, जब भी तो आप उसका एक्चुअल एरिया फाइंड आउट कर पाओगे, यानी जो आपका ट्रेवर्सिंग बनी है तो उस ट्रेवर्स का एक्चुअल एरिया जब भी फाइंड आउट कर सकते हैं। जब आपका ये local attraction की वजह से अफेक्ट हो जाएगा तो आपका वो क्लोजिंग नहीं होगा, उसके अंदर एरर आ जाएगी, ठीक है। तो अगर मैं बात करता हूँ कि अगर उसकी फोर बेयरिंग, यानी कि अगर मैं यहाँ से अगर अपन बात करें कि आपका कोई ए पॉइंट है, यहाँ से अपन स्टार्ट किया, मेरे को जाना है बी पॉइंट पे, मेरे को जाना है सी पॉइंट पे, मेरे को जाना है यहाँ से डी पॉइंट पे, ठीक है। तो ये एक मेरा ट्रेवर्स बनता है कुछ इस तरीके का, ठीक है, कुछ इस तरीके से आपका एक ट्रेवर्स बनेगा। तो ये ट्रेवर्स क्या है कि जब आप यहाँ पे रीडिंग नोट करते हो, यहाँ पे बियरिंग आप नोट करते हो, इस जगह पे बियरिंग आप नोट करते हो, इस जगह पे बियरिंग आप नोट करते हो, ठीक है, ऐसे ही अपन ट्रेवर्सिंग करते हैं। तो ट्रेवर्सिंग करते टाइम ये अपन को पता है कि अपन को नॉर्थ दिखा रहा है, ये आपका नॉर्थ है सारा, ठीक है, ये आपका क्या है, नॉर्थ है। तो यहाँ पे मैं अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अगर मैं सर्वे कर रहा हूँ तो ये मेरा क्या हो जाएगा, ये आपकी बियरिंग हो जाएगी। और ये बियरिंग कौन सी होगी, ये होगी आपकी फोर बियरिंग। कौन सी होगी, फोर बियरिंग होगी कि नहीं होगी, बिल्कुल। अगर इस जगह से मैं यहाँ से वापस देखता हूँ तो ये कौन सी हो जाएगी, मेरी बैक बियरिंग हो जाएगी। कौन सी हो जाएगी, बैक बियरिंग, ठीक है। तो इस फोर बियरिंग और बैक बियरिंग का डिफरेंस मैंने आपको बताया था कि जब आपका यानी कि अगर मैं बात करता हूँ कि अपनी बैक बेयरिंग जब अपन डिटरमाइन कर रहे थे या उसको मेजर कर रहे थे तो बैक बेयरिंग अपन ने एक फॉर्मूला मैंने आपको बताया था कि fore bearing plus minus 180 होता है। बताओ ये फॉर्मूला याद है कि नहीं? ये मैंने फॉर्मूला आपको बताया था, ठीक है। प्लस कब होता है, माइनस कब होता है, ये मैंने आपको बताया था कि अगर आपकी, अगर आपका जो, अगर आप जो की जो ट्रेवर्सिंग जो हो रहा है, यानी कि ट्रेवर्सिंग जो बन रही है, उस ट्रेवर्सिंग के अंदर अगर आपका कोई एंगल, मैंने आपको बताया था एंगल आपका जैसे फोर बियरिंग है तो फोर बियरिंग अगर आपका अब जो 180 डिग्री से छोटा है तो उसके अंदर अपन प्लस कर देंगे, और अगर 180 डिग्री से बड़ा है तो उसके अंदर से माइनस कर देंगे, ठीक है। तो ये आपका प्लस माइनस का वहां पे आ गया है। तो यानी कि यहाँ से मेरे को एक चीज समझ में आती है कि जो बैक बियरिंग होती है, बैक बियरिंग का और फोर बियरिंग का जो डिफरेंस है वो कहीं ना कहीं 180 डिग्री है, है कि नहीं है? बिल्कुल है, ठीक है। ये दोनों का डिफरेंस आपका कहीं ना कहीं 180 डिग्री है। जब अगर आपका यानी कि ये ए स्टेशन है, ये मेरा बी स्टेशन है, अगर आपका ए स्टेशन किसी इन्फ्लुएंस की वजह से अफेक्ट होता है, ठीक है, या बी स्टेशन किसी इन्फ्लुएंस की वजह से अफेक्ट होता है, तो क्या आपकी ये दोनों की डिफरेंस 180 डिग्री आ पाएगी क्या? बिल्कुल नहीं आ पाएगी, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं अपन local attraction. यानी कि अगर मैं बात करूं सीधा सीधा कि अगर आप बैक बियरिंग का और फोर बियरिंग का अगर डिफरेंस अगर 180 डिग्री नहीं है, इसका मतलब कहीं ना कहीं उन दोनों में से एक स्टेशन या दोनों ही स्टेशन, एक स्टेशन या दोनों ही स्टेशन आपके क्या है, local attraction से अफेक्टेड है, local attraction से अफेक्टेड है। ये चीज समझ में आ गई होगी। यानी कि अगर आपका बैक बेयरिंग, फिर मैं दोबारा रिपीट करता हूं कि बैक बेयरिंग अगर फोर बियरिंग का डिफरेंस 180 डिग्री नहीं है तो इसका मतलब या तो आपका एक स्टेशन, यानी कि या तो ए स्टेशन या बी स्टेशन या दोनों ही स्टेशन आपके क्या हो जाएंगे, इस local attraction से अफेक्टेड हो जाएंगे, ठीक है। ऐसे ही बीसी की मैं बात करूंगा, अगर बीसी की दोनों की जो बैक फोर बेयरिंग और बैक बेयरिंग है, अगर इनके अंदर डिफरेंस 180 डिग्री का नहीं आ रहा है तो इन दोनों में से एक या दोनों ही आपके local attraction की वजह से अफेक्टेड है, ठीक है। ये चीज आपको क्लियर समझ में आ गई होगी कि local attraction क्या होता है, ठीक है। अब इसको अपन कैसे एलिमिनेट कर सकते हैं, तो कि ये local attraction इसको किस तरीके से अपन एलिमिनेट कर सकते हैं, किससे इसकी जो है इसका जो इफेक्ट होता है उसको कम कर सकते हैं या बिल्कुल भी इसको नेग्लेक्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए जो अपने पास में दो मेथड है, इसको करने के लिए अपने पास में दो मेथड है कि या तो आप, मैं आपको जो बता देता हूँ उसके बाद में अपन जो उससे रिलेटेड एक आध न्यूमेरिकल भी करेंगे, ठीक है, जब आपको जो है क्लियरली समझ में आ जाएगा। तो या तो मैं क्या करूंगा कि हर स्टेशन पे, हर स्टेशन पे जैसे कि ए है, बी है, सी है, डी है, हर स्टेशन पे मैं क्या करूंगा कि आपका local attraction के लिए चेक लगा दूंगा, ठीक है। मैं एक बार चेक करके देख लूंगा कि कैलकुलेट करके देख लूंगा कि मेरा local attraction की वजह से जो हर स्टेशन अफेक्टेड हो रहा है या नहीं हो रहा है। फर्स्ट मेरे पास में एक तो मेथड ये है। सेकंड मेथड की अगर मैं बात करूं, सेकंड मेथड कि मैं क्या करूंगा, आपके इसके एक क्लोज ट्रेवर्स बना लूंगा और क्लोज ट्रेवर्स अगर आपकी क्लोज ट्रेवर्स है तो उसके अंदर मैं इंक्लूडेड एंगल ऐड कर लूंगा, यानी कि इंक्लूडेड एंगल फाइंड आउट कर लूंगा। अगर इंक्लूडेड एंगल आपके जो है two, two N minus four, two N minus four into ninety degree, कौन से इंटीरियर एंगल की मैं बात कर रहा हूँ, ये कौन सा आपका इंटीरियर एंगल की मैं बात कर रहा हूँ। अगर आपका एक्सटीरियर एंगल की अगर मैं बात करता हूँ तो आपका क्या हो जाएगा, टू एन प्लस फोर इंटू नाइन्टी डिग्री। अगर ये चीज़ आपकी नहीं आती, यानी कि जो आपके इंक्लूडेड एंगल आप जो मेजर करते हो वो एंगल और इनका सम जो अगर आपका बराबर नहीं होता है तो उस केस में कहीं कहीं ना कहीं सॉरी कहीं ना कहीं जो है अपना ये स्टेशन जो है अफेक्टेड है, तो उसको भी अपने एलिमिनेट कर सकते हैं इन दोनों मेथड की हेल्प से। यानी दोनों मेथड में आपके सामने यहाँ पे जो बोर्ड पे लिख देता हूँ, ये एग्जाम्पल मैंने आपको बताई, एग्जाम्पल समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ कि जब भी अपन जो local attraction होता है उसको फाइंड आउट यानी कि उसको जो है एलिमिनेट कैसे कर सकते हैं, तो उसके लिए अपने पास में दो मेथड है। There are two methods for elimination of the elimination of the local attraction, ठीक है। तो यहाँ से आप लिख सकते हैं इसके अंदर कि elimination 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 of local attraction, local attraction, ठीक है, local attraction. तो इसके लिए अपने पास में दो मेथड है, टू मेथड्स, दो मेथड है, टू मेथड्स मैंने आपको बताया, टू मेथड्स, ठीक है। तो वो दोनों मेथड्स मैं आपके सामने लिख देता हूं। एक तो है आपका to calculate to calculate calculate local attraction, local attraction at each station, each station, ठीक है। हर स्टेशन पे तो अपन के जो है उसको कैलकुलेट कर सकते हैं, या अगर मैं बात कर सकता हूँ यानी कि फर्स्ट और सेकंड मेथड, यानी कि आपका क्या है मेथड्स है, यहाँ पे आप लिख लेना method number first and method number second, ठीक है, मेथड नंबर सेकंड। तो सेकंड मेथड आपका क्या होगा, by the by by included angle, included, ठीक है, एंगल्स, इनकी हेल्प से भी अपन जो है क्या कर सकते हैं, local attraction को एलिमिनेट कर सकते हैं। कैसे एलिमिनेट करते हैं उसकी बात अपन जो है आज की क्लास में करेंगे, ठीक है। बिल्कुल छोटा सा टॉपिक है और ये जो है अपना जितना हो सकेगा उसको छोटा करने की कोशिश करेंगे, एक आध न्यूमेरिकल कर लेंगे, उसके बाद में थोड़ा लाइट स्टार्ट करेंगे, अपनी अगली अपनी जो है नेक्स्ट क्लास आएगी, ठीक है। तो जो एलिमिनेशन की मैंने बात करी कि local attraction कैसे एलिमिनेट कर सकते हैं, तो यहाँ से मैं आपको जो एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाता हूँ, ठीक है। एक एग्जाम्पल के थ्रू अगर अपन बात करते हैं कि एक क्वेश्चन अपन को दिया है या उसको अपन एग्जाम्पल समझ ले, क्वेश्चन समझ ले, ऐसा क्वेश्चन आपके जो है एग्जामिनेशन के अंदर पूछा जा सकता है, यूनिवर्सिटी एग्जाम में भी आता है, आपके जो आईएएस लेवल का पेपर है उसके अंदर भी जो आपका जो सेकंड पेपर होता है तो उसके अंदर भी पूछा जाता है। एसएससी अगर आप पेपर दे रहे हो, ठीक है, जूनियर इंजीनियर के अंदर भी जो आपका जो सब्जेक्टिव पेपर होता है उसके अंदर ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आपको अगर मैं बात करूं यहाँ पे, अगर मैं बात करता हूँ कि फॉर एग्जाम्पल आपकी कुछ बियरिंग्स दी हुई है, fore bearing and back bearing, आपको क्या करना है, आपको करना है कि उसके कौन कौन से स्टेशन अफेक्टेड है local attraction की वजह से, और अफेक्टेड है तो कितना अफेक्टेड है, और कितना अफेक्टेड है तो उसको कैसे एलिमिनेट कर सकते हैं, ये तीनों चीज आपको जो फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो मैं बात करता हूं कि एक क्वेश्चन है फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, एग्जाम्पल से समझेंगे ताकि आपको जो है बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाए। फॉर एग्जाम्पल क्या है, एक क्वेश्चन दिया है और उसके अंदर आपकी दी है लाइन, ठीक है, एक दिया आपको फोर बियरिंग, एक दिया आपको बैक बियरिंग। ध्यान से देखते हुए चलना और बिल्कुल क्या कह रहा है क्वेश्चन। लाइन आपकी दी है ए बी, B C, C D and D E. Question कुछ इस तरीके से है और यहाँ पे फोर बियरिंग आपको दी हुई है। फोर बियरिंग क्या दी है, ए बी की फोर बियरिंग दी है 45 डिग्री 45 मिनट और ए बी जो लाइन है ए बी है इसकी बैक बियरिंग दी है 226 डिग्री 10 मिनट, 226 डिग्री 10 मिनट। बी सी की फोर बियरिंग दिया हुआ क्वेश्चन में 96 डिग्री 55 मिनट और इसी की बैक बियरिंग दी हुई है 277 डिग्री 5 मिनट। सी डी की अगर मैं बात करता हूं तो इसका दिया है 29 डिग्री 45 मिनट और 209 डिग्री, 209 डिग्री 10 मिनट, ठीक है, और 324 डिग्री, 324 डिग्री 48 मिनट और एक दिया आपको 144 डिग्री 48 मिनट। कुछ इस तरीके से अपन ने जो है एक ट्रेवर्स बना और उस ट्रेवर्सिंग की आपकी कुछ इस तरीके से मेजरमेंट या उसकी बियरिंग्स निकल के आई, ठीक है। इस तरीके से आप जो इसके टेबल बना सकते हो। तो अब ये क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि आपको पता करना है कि find out the local attraction, यानी कि इसके मैंने लिखा है क्वेश्चन में mention which stations were affected by local attraction, कौन कौन से जो स्टेशन है वो local attraction की वजह से अफेक्टेड है, and determine the corrected bearing, और उसकी करेक्टेड बियरिंग अपन को पता करनी है। तो यहाँ से जो है अपन देखते हैं कि कोई स्टेशन था ए यहाँ पे, ठीक है, देखना ये मेरा ए स्टेशन है, यहाँ से जो मैं बियरिंग्स लेना स्टार्ट किया और ये बियरिंग मेरा आ गया ए से बी तक में फोर बियरिंग आया 45 डिग्री, 45 डिग्री, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक ये आया मेरा 45 डिग्री 45 मिनट। यहाँ से बैक बियरिंग मेजर किया, यानी कि स्टेशन आ गया बी, लाइन ए बी की फोर बियरिंग ये है और ए बी की बैक बियरिंग कितनी है, यानी कि अगर इसकी मैं बात करता हूं तो आपका ये कितना है 226 डिग्री 10 मिनट, 226 डिग्री 10 मिनट। फिर उसके बाद में बी से सी पे गया 96 डिग्री यानी कि 90 डिग्री और कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं यहाँ पे आएगा, ठीक है। ये आ गया मेरा बी से सी पे अगर मैं जाता हूँ तो ये जो एंगल आया वो एंगल आया फोर बियरिंग का 96 डिग्री 55 मिनट और ठीक है बी से सी पे, और इसी जगह पे जो बैक बियरिंग आई वो आपकी आ गई कितनी 277 डिग्री, 277 डिग्री 5 मिनट, ठीक है, ये चीज क्लियर है। तो अब यहाँ से सी से यानी बी से सी एंड सी से डी पे गए और सी से डी पे एंगल आया कितना 29 डिग्री, तो कहीं ना कहीं ये यहाँ पे एंगल आ गया, ठीक है, थोड़ा सा इधर चला गया, आप तो एडजस्ट कर लेना। तो ये आपका आ गया 29 डिग्री 45 मिनट सी से डी पे, और यहीं की जो बैक बियरिंग है ये बैक बियरिंग कितनी है आपकी, ये बैक बियरिंग मेजर कर रहा है 29 डिग्री 10 मिनट, ठीक है। ध्यान से देखते हुए चलना कि किस तरीके से ट्रेवर्सिंग हो रही है। उसके बाद में डी से ई पे गए और ये आया 324 डिग्री कहीं ना कहीं यहाँ पे आ गया और ये ये एंगल आपका ये फोर बियरिंग हो जाएगा और ये कितना है 324 डिग्री 48 मिनट और यहाँ पर आ गए ई पॉइंट पे, ठीक है, ई पॉइंट पे, और इस जगह से मैं मेजरमेंट किया किसका, बैक बियरिंग का, ठीक है। तो बैक बियरिंग यहाँ से अगर मैं देखता हूँ तो बैक बियरिंग आपका कितना आ जाएगा ये वाला, ठीक है, ये आ गया आपका 144 डिग्री, सॉरी ये वाला नहीं, ये हो जाएगा आपका यहाँ से अगर मैं बात करता हूँ तो इसकी जो ए डी, डी से ई पे, ठीक है, ई पे यहाँ से और यहाँ से ये आया ये वाला एंगल, ठीक है, ये आया आपका 144 डिग्री 48 मिनट, ठीक है। तो ये आपका कुछ इस तरीके से ट्रेवर्स बन रहा है और ये ट्रेवर्स आपका जो आगे कंटिन्यू है, ई से एफ पे जाएगा, एफ सी डी जो भी आता है, ठीक है, अपन को यहाँ तक दिया हो तो अपन यही की बात करेंगे। तो यहाँ से अब अपन को एक चीज पता करनी है कि कौन कौन सा स्टेशन सबसे पहले मेरे को ये पता करना है कि वो local attraction से अफेक्टेड है। तो मैंने आपको क्या बताया कि जब कि जब क्या हुआ कि बैक बियरिंग और फोर बियरिंग का डिफरेंस अगर 180 डिग्री नहीं है तो उस केस में वो स्टेशन अपना local attraction से अफेक्टेड होगा, ठीक है। ये चीज बताओ समझ में आई कि नहीं आई? बिल्कुल समझ में आ गई होगी कि बैक बियरिंग और फोर बियरिंग का जो डिफरेंस है वो 180 डिग्री का होना चाहिए। तो यहाँ से अगर मैं बात करता हूँ, यहाँ से एक कॉलम में और बढ़ा दूँ और इस कॉलम के अंदर मैं लिख दूँ डिफरेंस, क्या डिफरेंस की अगर मैं बात करूं, ठीक है, ध्यान से सुनना क्वेश्चन किस तरीके से बनता है। डिफरेंस की अगर मैं बात करता हूं तो इन दोनों का डिफरेंस मैं निकालता हूं, यानी कि बैक बियरिंग है या फोर बियरिंग है, तो इन दोनों का डिफरेंस निकालता हूं तो कहीं ना कहीं मेरा कितना आता है 180 डिग्री 25 मिनट। एक बार आप कैलकुलेट कर ले, देख लेना, मैंने कैलकुलेट किया है तो उसके अंदर आया 180 डिग्री 25 मिनट। इन दोनों की मैं बात करता हूँ, बैक बियरिंग में से फोर बियरिंग अगर मैं माइनस करता हूं तो यहां से भी जो डिफरेंस आता है वो डिफरेंस मेरा निकल के आया है 180 डिग्री 10 मिनट, ठीक है। इसमें से इसको माइनस किया तो ये आया आपका 179 डिग्री 25 आया, कितना है, हाँ 25 मिनट, ठीक है, 25 मिनट। ये मैंने कैलकुलेट कर रखा है बेटा, आप कैलकुलेट करके देख लेना। इसमें से इसको माइनस किया है, इसमें से इसको माइनस किया है, इसमें से इसको माइनस किया है, ठीक है। अब इन दोनों में से यानी कि इसमें से इसको मैं माइनस करता हूं तो ये मेरा 180 डिग्री आ जाता है एग्जैक्ट, 180 डिग्री आ जाता है एग्जैक्ट, ठीक है। तो यहां से मेरे को एक चीज का डिफरेंस नहीं आ रहा है, यहाँ पे भी डिफरेंस 180 नहीं आ रहा है, यहाँ पे डिफरेंस 180 आ रहा है। तो इसका मतलब मेरा जो डी और ई पॉइंट है वो फ्री फ्रॉम local attraction है। वो क्या है, फ्री फ्रॉम local attraction है, यानी कि यहाँ पे भी कोई भी local attraction नहीं आ रहा है। बाकी सभी स्टेशंस पे ए बी सी डी, मैंने आपको क्या बताया, ए पे हो सकता है, बी पे हो सकता है, दोनों पे हो सकता है, बी पे हो सकता है, सी पे हो सकता है, दोनों पे भी हो सकता है, सी पे हो सकता है, डी पे हो सकता है, दोनों पे हो सकता है, और डी पे हो सकता है, ए पे हो सकता है, दोनों पे भी हो सकता है, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। तो ये जरूरी नहीं है कि यहाँ पे ए पे हो तो बी पे नहीं हो, बी पे हो तो ए पे नहीं हो, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। तो हो सकता है कि ए आपका फ्री फ्रॉम local attraction हो, बी पे अफेक्टेड आ रहा हो, ये कोई कंपल, ये जो आपका कंपलसरी नहीं है कि दोनों पे ही हो, या दोनों पे भी हो सकता है, ठीक है। ये चीज आपको जो ध्यान से देखते हुए चलनी है। तो इसका मतलब ए में, ए और बी में दोनों में से अफेक्टेड है, बी और सी में भी अफेक्टेड है, सी और डी में भी अफेक्टेड है। लेकिन यहां से एक चीज पता कर, एक चीज ध्यान रखना कि अगर ये आपका क्लोज ट्रेवर्स होगा, ये आपका अभी क्या है आपका ओपन ट्रेवर्स है, ये क्लोज नहीं हो रहा है, डी से ई तक गया, ई के बाद में ए पे वापस नहीं आया, तो अपन को ये तो पता चल गया कि डी और ई अफेक्टेड नहीं है, डी और ई अफेक्टेड नहीं है क्योंकि इनका डिफरेंस कितना आ रहा है, 180 डिग्री आ रहा है, बिल्कुल। और ई से अगर ए पे आता हूं तो पता चल जाता है कि ये जब मेरा local attraction से अफेक्टेड नहीं है तो इस जगह से जो भी रीडिंग पढ़ूंगा वो भी आपकी क्या होगी, local attraction से अफेक्टेड नहीं होगी। तो यानी कि यहां से एक चीज पता चल रही है कि ई से ए पे आऊंगा या ई, ए से ई पे जाऊंगा तो ये भी आपका क्या होगा, फ्री फ्रॉम local attraction होगा। तो यहां से एक चीज पता करते हैं अपन कि ए भी मेरा क्या है, ये आपका क्या है, फ्री फ्रॉम local attraction है, free from local attraction LC, ठीक है, local attraction है, ठीक है। ये चीज आपको क्लियर समझ में आ गई होगी। अब मैं क्या करता हूं कि इसको मेरे को कैसे एलिमिनेट करना है, ठीक है, कैसे, और करेक्टेड बियरिंग मेरे को कैसे फाइंड आउट करनी है, ये चीज अपना जो मेन क्वेश्चन के अंदर पूछा जाता है, या कई बार पूछ लिया जाता है। ऐसे ही आपको क्वेश्चन दे दिया जाए ऑब्जेक्टिव टाइप के अंदर और उसके अंदर पूछ लिया जाए कि which station are affected by the to the local attraction, तो कि इसके अंदर से आपको यही चीज पता करनी है कि कौन कौन से स्टेशन आपके local attraction की वजह से अफेक्टेड है, ठीक है, ये चीज आपको पता करनी है। तो यहाँ से मेरे को पता है कि बी और सी, बी और सी दोनों ही आपके local attraction से अफेक्टेड है, क्योंकि डी और ई तो है नहीं, क्योंकि यहाँ पे तो आपका 180 डिग्री आ रहा है, आ रहा है नहीं यार। तो यहाँ पे क्या होगा अपना बी और सी, क्योंकि यहां से जो रीडिंग पड़ी वो बी और सी, यानी कि जो पॉइंट आपका local attraction से अफेक्टेड होगा उस जगह से जो भी रीडिंग पड़ी जाएगी, जो भी आप बियरिंग मेजर करते हो वो बियरिंग आपकी क्या होगी, local attraction से अफेक्टेड होगी। ये बिल्कुल दिमाग के अंदर बिठा लो, यानी कि जो स्टेशन आपका local attraction से अफेक्टेड है उस जगह से जो भी बियरिंग आप पढ़ोगे, जो भी रीडिंग्स आप पढ़ोगे, वो भी आपकी क्या होगी, local attraction से अफेक्टेड होगी। बिल्कुल ये आपको जो है एकदम रट लेना है। अब बात करता हूं कि इनकी करेक्टेड बियरिंग कैसे निकालते हैं, करेक्टेड बियरिंग कैसे निकाले, तो इसको जो मैं पहले एक बार रब कर देता हूं और उसके बाद में अपन आगे बढ़ते हैं। चलो ठीक है, मैं पूरे को रब कर देता हूं, उसके बाद में जो है आपको एक बार समझ में आया क्वेश्चन की किस तरीके से अपन को करना है। <clears throat> तो मैं क्या करूंगा, ये जो बैक बेयरिंग फोर बियरिंग इनको जो मैं एक ही साथ लिख देता हूं और उसके बाद में अपन आगे बात करते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल अपन ने लिया और इसको मैं एक साथ लिख देता हूं, कैसे कि मैंने लाइन लिखी, ठीक है, यहाँ पे जो है मैं बना देता हूं एक टेबल। ये मैंने लिखी लाइन, उसके बाद मैंने लिखा ऑब्जर्व्ड, ऑब्जर्व्ड बियरिंग, ठीक है, ऑब्जर्व्ड बियरिंग, ऑब्जर्व्ड बियरिंग के बाद में आप लिखेंगे, यहाँ पे लिख देता हूँ ऑब्जर्व्ड बियरिंग, छोटी पड़ जाएगी नहीं तो, ऑब्जर्व्ड बियरिंग। उसके बाद में मैं लिखता हूँ करेक्शन, करेक्शन कितना आएगा, ठीक है, तो करेक्शन की अपन बात करेंगे, करेक्शन, करेक्शन के बाद में जो करेक्टेड बियरिंग क्या आएगी तो उसकी अपन बात कर लेते हैं, करेक्टेड, करेक्टेड बियरिंग्स, ठीक है, करेक्टेड बियरिंग, और उसके बाद में यहाँ पे डाल देता हूं मैं रिमार्क या फिर कैलकुलेशन, कैलकुलेशन, ठीक है, कैलकुलेशन, ठीक है। ये चीज आपको जो है, ये आपको ये टेबल बनानी है। इस तरीके से मैंने आपको एक टेबल ड्रा कर दी, ठीक है, और टेबल ड्रा कर दी। किस तरीके से देखना, ध्यान देना कि कैसे अपन जो है इसको बनाते हैं क्वेश्चन को। तो ए बी लाइन क्या थी मेरी, एक तो थी आपकी ए बी, ध्यान से देखना, एक लाइन थी ए बी, ये अपनी क्या थी फोर बियरिंग, और इसी का क्या था अपना बैक बियरिंग, तो उसको मैं लिख देता हूँ बी ए। लिख सकता हूँ नहीं लिख सकता, बिल्कुल लिख सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि ए बी पे गया और बी से ए पे पड़ी, A B B A and A B से B C C B C D, ठीक है, A B, A B B C, C D D C, ठीक है, उसके बाद में C, C D D E, D E and E D. ये बताओ रीडिंग्स इतनी हुई कि नहीं हुई? बिल्कुल हो गई, बिल्कुल हो गई, क्योंकि एस ए बी पे ये तो आपकी फोर बियरिंग है, यहाँ पे आप चाहो तो लिख सकते हो ये फोर बियरिंग, ये आपकी फोर बियरिंग, ये आपकी फोर बियरिंग और ये भी आपकी फोर बियरिंग, ठीक है, ये भी आपकी फोर बियरिंग, ये आपकी बैक बियरिंग, ये भी बैक बियरिंग, ठीक है, ये भी बैक बियरिंग और ये भी बैक बियरिंग लिख सकते हो आप चाहो तो इस तरीके से, ठीक है। ये मैंने आपको मार्क करके दिखा दिया है। आपको एज it is जो अपन ने ऑब्जर्व की थी उसको जो है एज it is आपने यहाँ पे नोट कर लेना। अपन को ये तो पता चल गया था कि कौन कौन सा स्टेशन अपना अफेक्टेड है, लेकिन कितना अफेक्टेड है, कैसे अपन उसको एलिमिनेट करेंगे। तो ए बी की जो फोर बियरिंग थी आपकी कितनी थी, 45 डिग्री 45 मिनट। क्वेश्चन को देखते हुए चलना और क्वेश्चन जो है जैसा क्वेश्चन के अंदर दिया हुआ वैसा ही मैं आपको लिख रहा हूँ 96। और उसके बाद में बी ए सी की बैक बियरिंग कितनी थी, 226 डिग्री 10 मिनट। उसके बाद में बी सी का दिया हुआ था आपका 96 डिग्री 55 मिनट और ए सी की बैक बियरिंग दी हुई है 277 डिग्री 5 मिनट। उसके बाद में आपका दिया हुआ है 29 डिग्री, सॉरी 29 डिग्री 45 मिनट, बिल्कुल सही है, 29 डिग्री 45 मिनट। और इसकी बैक बियरिंग दी हुई है सी डी, वो दिया हुआ 209 डिग्री 10 मिनट, 209 डिग्री 10 मिनट, ठीक है। और डी ई, डी ई का दिया है 324 डिग्री 48 मिनट और ई डी का दिया है 144 डिग्री 48 मिनट, ठीक है। ये कुछ अपन को रीडिंग्स दी हुई है, बेयरिंग्स दी हुई है, चाहो तो आप जो इस तरीके से इसको बना लो ताकि कंफ्यूज नहीं हो, ठीक है। इस तरीके से मैं आपको बनाता हूँ पूरा एक टेबल। अब क्या करेंगे अपन कि अपना करेक्शन कितना लगेगा वो करेक्शन अपन को देखना है, करेक्शन कितना लगेगा वो करेक्शन अपन को देखना है। तो ध्यान से देखिएगा कि जब अपन ने निकाला था, जब अपन ने निकाला था कि जब इन दोनों का जो डिफरेंस आया था, उन दोनों का डिफरेंस अपना कितना आया था, जैसे कि मैंने निकाला था कि आपका डिफरेंस आया यानी कि back bearing, back bearing minus fore bearing जब मैंने किया था तो इसमें से इसको मैं माइनस करता हूं तो ये आता है मेरा 180 डिग्री 25 मिनट। आया कि नहीं आया? जी हाँ बिल्कुल आया, 180 डिग्री 25 मिनट। तो ये 25 मिनट मेरा क्या है, ये मेरी एरर आ गई सपोज it, और एरर क्या है मेरी पॉजिटिव, आया कि नहीं आया? जी हाँ बिल्कुल आए। एरर क्या है मेरी पॉजिटिव, तो करेक्शन मेरे को नेगेटिव देना पड़ेगा क्योंकि 180 डिग्री करना है मेरे को, तो क्या करूंगा मैं माइनस करूंगा, बिल्कुल माइनस करूंगा, यानी कि 180 डिग्री 25 मिनट है तो उसके अंदर से अगर मैं 25 मिनट माइनस कर देता हूं तो मेरा क्या आ जाता है, करेक्टेड बियरिंग आ जाएगी। तो यहां से आप जो एक चीज पर ध्यान रखना, मैंने आपको बताया था कि जो ए एंगल है, ठीक है, इसको थोड़ा सा मैं ऊपर लिख देता हूँ करेक्शन, यानी कि एक लाइन और खींचेगी नहीं यहाँ पे, ये लाइन एक और आएगी, ठीक है, ये लाइन आपकी एक और आएगी, थोड़ा सा छोटा है, इसको कर लेना बड़ा आप, है ना। तो ये करेक्शन जो होगा आपका, तो मैंने आपको बताया था कि आपकी क्लोज नहीं हो रही है, ये जो ट्रेवर्स आपका क्लोज नहीं हो रहा है, इसका मतलब मैं ए स्टेशन को, क्योंकि मेरा क्या है डी और ई, ठीक है, डी ई जो स्टेशन है ये मेरा क्या है फ्री फ्रॉम local attraction है, क्योंकि इन दोनों का डिफरेंस क्या है आपका 180 डिग्री आ रहा है, इन दोनों का डिफरेंस आपका क्या आ रहा है 180 डिग्री आ रहा है। तो इसका मतलब मैंने आपको क्या बताया था कि अगर दो स्टेशन का डिफरेंस अगर 180 डिग्री आ रहा हो तो उन दोनों ही स्टेशन से ली हुई बियरिंग या वहां से पड़ी हुई कोई भी रीडिंग होगी वो भी आपकी फ्री फ्रॉम local attraction होगी, बिल्कुल होगी। अगर ये ई के बाद में वापस अगर ए पे आता है तो मैं मानूंगा यहाँ पे कि ए मेरा क्या है फ्री फ्रॉम local attraction है, क्योंकि मैंने कहां से रीडिंग पढ़ी है, ए पॉइंट से रीडिंग पढ़ी है, ठीक है। तो यहां से आप कह सकता हूं मैं कि इस जगह पे आपका क्या होगा, करेक्शन जीरो डिग्री लगेगा एट ए पॉइंट पे, ए पॉइंट पे आपका जीरो डिग्री करेक्शन लगेगा। तो इसका मतलब मेरी जो करेक्टेड बियरिंग आएगी वो आपकी एज it is रहेगी 45 डिग्री 45 मिनट। हुई कि नहीं हुई? जी हाँ बिल्कुल हो गई। क्यों हो गई? क्योंकि क्योंकि कैसे हुआ कि दो 245 डिग्री यानी कि जो आपकी आई थी, सॉरी 225 डिग्री, तो इसके अंदर से अगर मैं 25 मिनट माइनस करता हूं, कितनी 25 मिनट, यानी कि 226 डिग्री में से, यहां से कैलकुलेशन में लगा देता हूं कि 226 डिग्री में से 226 डिग्री 10 मिनट में से माइनस करता हूं 25 मिनट, तो ये कितना आता है मेरा 225 डिग्री, 225 डिग्री कितना आएगा ये 45 मिनट, कितना आएगा 45 मिनट, ठीक है, इतना ये आ जाए 200, हाँ बिल्कुल 225 डिग्री 45 मिनट आएगा। ये कैलकुलेशन मैं आपको करके दिखा रहा हूं। तो अब इसके अंदर यानी कि इसमें से अगर मैं 180 डिग्री माइनस करता हूं, इसके अंदर से 180 डिग्री माइनस करता हूं तो मेरा एंगल आ जाता है 45 डिग्री 45 मिनट, ठीक है, आएगा कि नहीं आएगा? जी हाँ बिल्कुल आ जाएगा। तो ये मेरी क्या हो जाएगी, करेक्टेड बियरिंग हो जाएगी। अब जो स्टेशन आगे गए अपन, यानी कि एस जीरो से, यानी कि ए से बी पे गए, उसके बाद में बी से बी पे खड़े होकर वापस बैक बेरिंग अपन पढ़ रहे हैं, बैक बेरिंग पढ़ रहे हैं, तो बैक बेरिंग के अंदर डिफरेंस 180 डिग्री का आना चाहिए, लेकिन नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं मेरा जो स्टेशन बी है वो बी आपका क्या है, local attraction से अफेक्टेड है। तो यहाँ पे मेरे को करेक्शन कितना देना पड़ेगा, माइनस पच्चीस मिनट का, क्योंकि इधर पच्चीस मिनट ज्यादा हो रही थी, ठीक है। तो माइनस पच्चीस मिनट एट बी पॉइंट, कहाँ पे, बी पॉइंट पे मैं पच्चीस माइनस पच्चीस मिनट का दे दूंगा। तो 25 मिनट का अगर मैं दे दूंगा तो यहां से 226 डिग्री 10 मिनट में से अगर 25 मिनट माइनस करता हूं तो मेरा क्या आ जाएगी करेक्टेड बियरिंग, ये आ जाएगी मेरी 225 डिग्री 45 मिनट। बताओ ये चीज समझ में आएगी नहीं आई? बताओ बेटा ये चीज समझ में आएगी नहीं? बिल्कुल समझ में आ गई होगी। अब यहां से अगर मैं बात करता हूं, ठीक है, क्योंकि बी से बी से ए पे रीडिंग पड़ी और फिर बी से सी पे भी पढ़ेंगे, तो जितना करेक्शन बी पॉइंट पे लग रहा है उतना ही क्या लगेगा, सी पे भी लगेगा। लगेगा नहीं लगेगा? जी हाँ बिल्कुल लगेगा। क्यों लगेगा? क्योंकि एक ही पॉइंट से अपन, जैसे कि अगर मैं बात करता हूं, ये मेरा बी पॉइंट है, और यहाँ से मैं एक तो रीडिंग इधर पढ़ता हूँ, एक रीडिंग इधर पढ़ता हूँ, तो जितनी करेक्शन आपका इधर पढ़ने में आया उतना ही तो करेक्शन इधर, क्योंकि जितना अफेक्टेड इधर का हो रहा जितना ही तो इधर का होगा, होगा कि नहीं होगा? जी हाँ बिल्कुल होगा, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखने की किस तरीके से अपन को करेक्शन लगाना होता है। तो बी सी की अगर मैं बात करता हूँ, बी सी की अगर मैं बात करता हूँ, यहाँ पर भी आपका क्या हो जाएगा, माइनस पच्चीस मिनट एट वापस बी पॉइंट पे। कौन से पॉइंट पे? बी पॉइंट पे, क्योंकि बी से सी की तरफ चल रहे हैं। ये तो चले अपन बी से ए, उसके बाद में बी से सी, पॉइंट अपना वही रहेगा बी, ठीक है। तो यहाँ से करेक्टेड बियरिंग कितनी आ जाएगी, वो आ जाएगी आपकी 96 डिग्री 30 मिनट, 96 डिग्री 30 मिनट, ठीक है। कैसे आया ये आपको जो है पता होगा कि 226 डिग्री 10 मिनट में से माइनस किया 25 मिनट, तो आ गया आपका कितना 225 डिग्री, ये तो मैंने लिख दिया ऊपर, ठीक है, दोनों 25 डिग्री 45 मिनट। इस जगह मैं बात करता हूँ, यहाँ पे आपका आया कितना 96 डिग्री 55 मिनट, 55 मिनट, इसके अंदर से माइनस किया मैंने 25 मिनट, तो कितना आ गया मेरा 96 डिग्री 30 मिनट, ठीक है। कैलकुलेशन आप साइड में लिखते रहिएगा, कैलकुलेशन आप साइड में लिखते रहिएगा, ठीक है। अब अगर मैं बात करता हूं, सॉरी, ठीक है, अब अगर मैं बात करता हूं कि ये जो 277 डिग्री 5 मिनट है, ठीक है, कौन सा पॉइंट है मेरा, सी पॉइंट, कौन सा पॉइंट है, सी पॉइंट। तो बी से सी पे गए, उसके बाद में सी से वापस बी पे आएंगे, सी से वापस बी पे आएंगे। तो यहां से एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि जब सी से बी पे आएंगे तो ये डिफरेंस मेरा क्या है, 180 डिग्री का होना चाहिए, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। तो ये क्या होगा कि सी से बी पे जब मैं पढ़ रहा हूं तो इन दोनों का डिफरेंस, क्योंकि ये क्या आपकी बी से सी पे गए फोर बियरिंग, ये क्या आपकी फोर बियरिंग है कि नहीं है, जी हाँ बिल्कुल मैंने फोर बियरिंग लिखा हुआ है। ये क्या आपकी बैक बियरिंग है, तो बैक बियरिंग में से अगर मैं फोर बियरिंग माइनस करता हूं तो डिफरेंस 180 डिग्री का होना चाहिए, ठीक है। तो देख लेते हैं, देखिए एक बार 180 डिग्री का डिफरेंस आ रहा है क्या। तो यहां से मैंने पता किया कि 277 डिग्री 5 मिनट में से माइनस कर दिया मैंने 96 डिग्री 55 मिनट, ठीक है। तो यह आया मेरा 180 डिग्री 10 मिनट, कितना आया 180 डिग्री 10 मिनट। <clears throat> अब अगर 10 मिनट मेरा आ रहा है, इसके अंदर जो डिफरेंस आया कितना आया 10 मिनट का, जबकि बी जो पॉइंट था वो ऑलरेडी 25 मिनट, कितना 25 मिनट ऑलरेडी पहले से ही अफेक्टेड था। और इसके अंदर भी आपकी एरर क्या है, पॉजिटिव आई, तो करेक्शन क्या होगा आपका, नेगेटिव होगा, क्योंकि ये आपका डिफरेंस कितना आया 180 डिग्री 10 मिनट्स का। तो 10 मिनट तो ये प्लस इसी पॉइंट पे आपका 25 मिनट का ये था, ठीक है। कितना होगा टोटल मिला के, टोटल मिला के आपकी जो एरर हो गई वो प्लस के अंदर हो गई 35 मिनट, एंड करेक्शन मेरे को कितना देना पड़ेगा, माइनस 35 मिनट। बताओ ये चीज समझ में आई कि नहीं आई, ठीक है, बिल्कुल समझ में आ गई होगी, क्योंकि ये पॉइंट आपका एक ही है बेटा। यहां से जो अपन ने देखा कि ये जो पॉइंट है मेरा बी, और बी से सी पे मैंने फोर बेयरिंग पड़ी, एंड बी से ही जो आपका यानी कि बी से सी पे पड़ी, सी से वापस बी पे आया, पॉइंट तो आपका बी हो रहा है। तो यानी कि जब ये आपका 25 मिनट पहले से ही था और उसके अंदर 10 मिनट का और आ गया, तो उसके अंदर कितना हो गया मेरा 35 मिनट हो गया। तो यानी कि अगर मैं बात करता हूं इस सी पॉइंट पे, तो सी पॉइंट पे मेरा कितना हो जाएगा 35 minute at C point. C point पे कितना होगा 35 मिनट होगा, कितना हो जाएगा 35 मिनट। तो 35 मिनट अगर मैं माइनस करता हूं 277 डिग्री 5 मिनट में से अगर 35 मिनट माइनस करता हूं तो ये मेरा बचता है 276 डिग्री 30 मिनट, ठीक है। ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। अब उसके बाद में जब सी से बी पढ़ा और उसके बाद में सी से डी पे पढ़ रहे हैं तो पॉइंट अपना सी है, अभी तक पॉइंट अपना क्या है, सी है, तो यानी कि जितने सी पॉइंट से जो भी बेयरिंग आपकी पड़ी जाएगी उसके अंदर उतना ही करेक्शन लगाना पड़ेगा। तो यहां से मैं लगा देता हूं 35 मिनट एट सी, सी पॉइंट पे वापस, और इसके अंदर 29 डिग्री में से अगर मैं माइनस करता हूं 29 डिग्री में से, तो ये बच जाता है 29 डिग्री 10 मिनट, ठीक है। ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी। उसके बाद में 209 डिग्री 10 मिनट, 209 डिग्री 10 मिनट, ये कहां से पढ़ा गया, ये डी से पढ़ा गया सी पे, ठीक है। सी डी पे पहुंच गए अपन, यानी सी से डी पे आपने फोर बेयरिंग पढ़ी। उसके बाद में डी से सी पे वापस अपन बैक बेयरिंग पढ़ रहे हैं, तो मेरे को पता है कि मेरा जो डी और ई पॉइंट है वो तो फ्री फ्रॉम local attraction है, तो यहाँ पे जो भी यानी कि इसका जगह आपका क्या हो जाएगा, करेक्शन आपका बिल्कुल जीरो लगेगा। कौन सी जगह, zero degree at D point and zero degree at D point, दोनों पॉइंट आपकी जीरो डिग्री है, और उसके बाद में जीरो डिग्री आपका किस पे लगेगा, एट ई पॉइंट पे लगेगा। तो ये आपकी एज it is value आ जाएगी यहाँ पे two zero nine degree, two zero nine degree दस मिनट, यहाँ पे आ जाएगी आपका तीन सौ चौबीस डिग्री फोर्टी एट मिनट, और यहाँ पे आ जाएगी आपकी one four four degree forty eight minute. बताओ ये चीज़ क्लियर है कि नहीं है, बताओ बेटा ये चीज़ के यहाँ पे आप जो है जैसे जैसे अपन ने करेक्शन लगाया कि दो सौ सतहत्तर डिग्री, दो सौ सतहत्तर डिग्री पाँच मिनट में से माइनस कर दिया थर्टी फाइव मिनट, तो मेरा आ गया दो सौ छिहत्तर डिग्री तीस मिनट, ठीक है। यहाँ पे कितना, ये अपना हो गया दो सौ ट्वेंटी नाइन डिग्री फोर्टी फाइव मिनट में से माइनस कर दिया थर्टी फाइव मिनट, कितना आ गया उनतीस डिग्री दस मिनट। आप जो है इसको ऐसे भी कर सकते हो कि दोनों का डिफरेंस निकाल रहे हो बैक बेयरिंग और फोर बेयरिंग का, तो डिफरेंस आपका वन एटी डिग्री आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। तो उसमें भी आप उस तरीके से भी कर सकते हो निकाल के, ठीक है। ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। और यहाँ पे क्या अपना, यहाँ पे बिल्कुल अपना करेक्शन नहीं है, तो अपन ने जो है एज it is इसको रख दिया, ठीक है। एज it is अपन इसको रख दिया और इस जगह अपन कैलकुलेशन लगाने की जरूरत नहीं है। अगर कैलकुलेशन लगाना तो आप लगा सकते हो कि दोनों के अंदर डिफरेंस निकाल लो कि कितना है, वन एटी डिग्री आ रहा है, तो इसका मतलब फ्री फ्रॉम अपना local attraction है। तो ये इस तरीके से अपन जो है करेक्टेड बियरिंग मेजर करते हैं कि किस तरीके से करेक्टेड बियरिंग आपकी आएगी। बताओ ये चीज़ समझ में आएगी नहीं आई, ठीक है, समझ में आ गई होगी। अब अगर मैं बात करता हूं, ठीक है, एक क्वेश्चन और ले लेते हैं चाहो तो आप, ठीक है। टाइम कितना हो गया एक बार मैं देख लेता हूं कि अपना जो है ज़्यादा लंबी क्लास तो नहीं हो गई है, चलो ठीक है। अब जो है ये आपको local attraction समझ में आ गया होगा कैसे होता है। और अगर सेकंड मेथड जो था, यानी सेकंड मेथड अपन फटाफट कर लेते हैं। सेकंड मेथड क्या था अपना कि बाय बाय इंक्लूडेड एंगल। तो इंक्लूडेड एंगल के अंदर बाय इंक्लूडेड एंगल की अगर मैं बात करूं तो इंक्लूडेड एंगल के अंदर आपको जो है जैसा अपन ने लास्ट क्लास के अंदर किया था इंक्लूडेड एंगल कैसे निकाले थे उसी तरीके से अपन को यहाँ पे भी इंक्लूडेड एंगल निकालने हैं। और इंक्लूडेड एंगल निकालने के बाद में जो एरर आती है, ठीक है, ध्यान देना, जो एरर आती है उनको जितने एंगल निकले हैं उतने ही एंगल के अंदर आपको जो है इक्वली डिवाइड कर देना है, इक्वली डिवाइड कर देना है। तो इसका मतलब सेकंड मेथड का अपना अपना बाय इंक्लूडेड इंक्लूडेड एंगल, ठीक है, बाय इंक्लूडेड एंगल। तो बाय इंक्लूडेड एंगल का मतलब क्या होता है कि आपका जितना एरर आता है, जितना एरर आता है, एरर, ठीक है, एरर की अगर मैं बात करता हूँ, जितना एरर आया यानी sum of the error sum of the angle, ठीक है, जितने आपके एंगल है उसके अंदर इक्वली डिवाइड कर दो और उसके अंदर आप जो करेक्शन लगा दो, बस ये आपका छोटा सा फंडा है। और लास्ट क्लास के अंदर जो मैंने बताया था वही आपको जो है इसके अंदर यूज़ करना है। बताओ ये चीज़ समझ में नहीं आई कि नहीं आई? चलो आज क्लास के अंदर अपन इतना ही करते हैं, अगली क्लास के अंदर theodolite अपना जो नया चैप्टर रहेगा उसके साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए thank you, thank you so much.